नमस्कार मेरे प्यारे सभी और बेनों सत्य का विश्वोर्ट कारिकर्ण में आप सभी का स्वागत है आज हमारे बीच हैं भारत के बहुत बड़े विद्वान अपि तु में का हूँ तो विश्व के बहुत बड़े विद्वानों में आने वाले एक परम पुज स्वामि सथ्यानन Dash माहराज अपने ज्यान की अलग से पिछड़े से पिछड़े शेत्र में जाकरके अनुपढ़ से अनुपढ़वेक्टी को सरल्ता से सहस्का से मुक्यधारा में जौड़ने करने वाले एसे महान भारत के समाज सेवियों की अग्रिम पंक्ति में आने वाले स्वामि सत्यानजी महराज हमारे बीच है राम चरित्मानस क्या हो गई गीता क्या हो गई वेड पुराण ऐसे कौन से धर्म गरंथ है जो आपके अध्यन से छूटे सभी का ऐसा गहन अध्यन किया है गीता पड़ते इनकी बहुत जल्दी सीरी जाने वाली गीता और मेरा ग्याद आप सभी लोग सुनेंगे आप सभी लोगों के ज्यान चक्षु कुल जाएगा आप सभी को समझ में आएगा गीता को किस तरीके से पेश किया गया और असल में ग प्रैम्ट बिज्वान पर ओंश्क्क का ओंगा थुष अ लगवों क्यों कोर्य है और एक एक शोश्व 조금 लेकरmbिंची जोति बाब फुले कि अभीढ़ा भीम राण वां बेट करजी हमारे आरां दी पेलता कभी सावित्रीवां को कि महात्मा गौतम बंुद्धि जिस विच नोसरी विचार पुछको लोगों तक बहुचाना जाते ए उसी विचार को लिए कर करके हमारे मीच आज स्वामी जी है श्वामी जी, आप का बहुत भामारे बिचार आप सघ्य करते विस्पोर्ट का direktना आपका भामारे बहुता आपने समय दिया अपना जानक से योन अपराज क्यों बढ़ने लगे मात्र शक्ति के पती नारी शक्ति के प्रती भारत के तथाकतित बहुत सारे लेखकोंने और गरंतोंने और महिमा मंदन करके और यत्र नारियस्तु पुझ जनते हो संसकत के श्लोग इंजी के दोहे कविता हैं सुभद्रा कुमारी श्लोग देख लो रामदारी सिंध दिनकर जी के खञज नारि देख लोगे भरी पड़िये नारी की शक्ति को लेगिरियु जी जी नारी के समभान छेजर एक साल की बच्ची से रेव एक दिन यी बच्ची से रेख अंठ्यानवे साल की बजूर कमहीला के साथ रेव और जी उनके चेस्ट को काट करके सळको फेक देना लकडिया गुसा देना यह केसी निर्मम और पैशा चिकता का योन अपरादों का शुनकला कहूं गंदा शिरू हो गारत में तो इसका समाधान आप बताये और इसका कारण भी आप बताये दोनों आप कही पास है जोनों आपको जे मारजी स्वामी जी ने सजनों मेरी बहुत ज्यादा तारिफ कर दी उनका बड़क्पन है धन्यवाद कि सजनों और समानी स्वामी जी देखिए मुनुश जानवर में बहुत फर्क है मनुश जानवर में कामुक्टा होती है वह रीत उत हन्य दॉस्तर होता है। ओपने जानवरों कहीं बलातकार होते हुए थिक दुष्कर को होते चुब हैं उसको जब 6 महीने साल बर में जब उसका हीटिंग या उसका समय आता है गरभावस्ता का उसी समय मतलब वो अपने नर्व विपरित लिंग के प्रति आक्रशित होती है और विपरित लिंग भी उसकी शारीरी खाओ भाओ जो है मान सिकता है अब देख करके उसके प्रति वो संस करता है लेकिन मानव जाती है यह मनुश्य जव है का प्रमात्म या प्रकृति ने उसको कामुग बिना गवेजा आप यह उसको अंत रांत इंत का मुग बनाकर कि बेहरा की ये सच्चाई पहले हमें स्वीकार करना पढ़ा करें है काम वासना नेशूरल है । परमात्मा प् यहां तक कि मरने के बाद भी कमुकता रहती है, आपको बड़ आश्र होगा, इनसान इतना कामुक है, कि वो मरने के बाद कलपना करता है कि सुर्ग में मुझे अफसराय मिलेगी, सुर्ग में मुझे हूरे मिलेगी, सराफ की नदिया होगी, सहिद की नदिया होगी, बहतरे अफसराय होगी, डान्स होगा वापे, नाज गाना होगा, आदमी हमेसाद जवान रहेगा, एक एक आदमी के अंदर सो सो मर्दों की ताकत होगी, अभी आप बड़े-बड़े विद्वानों को यूटूब पर देखें जननत के नजारे बताते हैं, बहाँ अनंत तक ततम वक्ति भोग भोगेगा, वहाँ पर हमें यह साभ काए स्थ हूप जवान रहेंगा, क और好的 रहेगी, जो अपसराय रहेगी, हुरे रहेगी, वह नित बोड़े जवान रहें, और बो इतनी खूप जवान रहेगी, कि अगर वहां से स्वर्ग से जलग भी अगर प्रत्वी पर चुड़ा सा देख मिले तो दुनिया में हाख कार मच्छा है ये मनुश्य के अंदर जो काम उखता है काम वासना है ये उसको देखते हुआ बनाए गया ये मनुविज्यान है स्वामी जी कि मनश्य कितना काम है वो मरने के बाद भी अनन्तकाल तक इस्तरी को भोगना चाहता है और इसी वज़े से ये स्वर्ग की खल्पना की गई जन्नत की खल्पना की लोगों को लालस दिया गया ये तुम्हें भैत्र से भैत्र दाध आग lighter तुम्हें कवारी कज्जाय मिडेगी तुम्हें अक्षत योणिया मिलेगी और हर बार जब आप उसके साथ उसर्बत करेंगे इसके बाद फिर उसुर्दरितिकू कुणा आ जाएगय성 6100 pessoasो जाएगा हर बार कि तो पहले छहीं स्विकार करना पड़ेगी कि एक अंत्याइभ का मुख परांई बिना इसको मानने समाजके अगर परिवर्टन करोना तो पहले बिमारीquinhoThe का örinhas और उसकी जोपनी का हमांन पस्तों के लिए के लिए लए प्रकाइदे के लिए उन्दा तो पहली और परकरती तो पहली चीज हमन्ता पाड़ेगी कि वर करती उन्हा थे लए के दिए वे और कRI अ कि आपकि का अढ़र देखिए अ कामुक्ता जब आजवे की है तो कामुक्ता को सांध करने के लिए हमारे पर साधन विए समाज ने की विवस्ता की है आपके अंदर वासना हैं तो उस वासना को निकालने के लिए आपको एक जीवन साती जिसे विवा की परंपरा विवा की परंपरा अप सारे दुनिया में हैं कमिन फ्यूमा है अब क्या हुआ कि एक तो हमने योन संबंदों के विश्चे में वैग्डालिक शिंतन किया यह समझ औ락णों कोई यह लड़के-लड़की है या बच्चे किशोर अवस्ता में हैं उनके अंदर काम वासना की विछारा आते हैं या प्यार मॉबबद के विष्थार आते हैं या उनको कोई से कोई मारवदर Around Tilless बहुत पढ़ेता नहीं के जुक्त करोज कорresso करेंद सुर्थ T नेतिकता से धर्मस्रे और चाद्रे उड़ाते गए तो हमने उनको यूवाओं को मारता शरी दिया कि बहुत बढ़ी गस्त आप देखिए मतलब स्वामी जीने कितने बैदरी तरीके से बता हैं कि हम दूस्स वाशना के विशे में काम संब्दो के विशे में दुनिया में सबसे पहली किताब जहां तक मेरा नौलेज़ ग्यान है वहां तक हमारे महारती बासाय नहोंगे, उन्होंने काम सुत्र रिखा, जिसमें काम बासना के विशे में और काम जीवन क्या पूरा एक्सलाइजेट उसमें अनालिक्सिश भिसले सर्किया गया, खजराओं के मंदिर बनाये के, पूरी के मंदिर बनाये के, तो हमारे यहां पर योल संबंदू को कभी भी गलत नहीं मारा गया, वासना को जायज तरीके से निकालने में किसी भी कोई प्रोब्लम नहीं है, वासना नाम है गलत है मिरे सब, वो एक नेचर है, विक्रती कहां आत गलत तरीके से निकालते हैं या गलत तरीके से योण व्यवार करते हैं या फिर पात्र कुपात्र का ध्यान नहीं रखते हैं मुझे बताइए कि एक मकान है वान लोग और उसके खिड़की दर्वाजे सब बंद कर दिये जाए तो उसमें घुटे नहोगी कि नहोगी कि सवाइए के बिलागे लोगी शरीर के अंदर परमात्माने प्रकरति जो द्वार बनाए हैं एक उम्र के बाद कि सवाइए के अंदर विफरत लिंग के प्रतिया अक्रशन पैदा होता है नेचुरल है मालो एक व्यक्ति युवा है बीस पच्छे साल का है या तीस साल ओक रहो गई अब सवाइए कि उनके अंदर काम वासना पैदा होगी जब काम वासना पैदा होगी तो या तो उसकी हम उम्मर कोई लड़की उसे मिल जाए कोई महीना मिल जाए या फ्रेंड्स ही हो जाए तो या फिर वो शादी कर ले या बहुत सारे आज लड़के लड़के पन देखते हैं कि 25-30 साल के हो जाते हैं इसके बाद उनकी शादी नहीं हो पाती है किसी करण से आर्थी स्टेंटर्स की विज़े से रूप रंग की विज़े से या फिर रिस्ता नहीं मिल पाना वह सारे कर उन्टेत रहेगा वह भरा हुए वह बंदूख है वह कामांद हो जाएगा कामांद हो जाएगा तो वह अपने अडोस-डोस की रिस्तेदार की या कहीं भी छोटी-छोटी बच्चियों को टार्गेट करें बहुत बड़ी बात आप ध्यान रखिए क्योंकि यह जो स्वामी सब्सक्राइब के रिकॉर्ड कहता है कि पड़ोस की परिवार की छोटी-छोटी बच्चियों पर पड़ोस रिष्टेदारों नहीं योन अपराद की योन अर्थ्याचार की जिमारा बिल्कु सही आपने यह वासू में दर्शकुष कहना चाहता हूं कि जितने भी योन अफ सब्सक्राइब करता है तो अब हमें क्या करना है तो एक अधित्र तो हमारी उम्र ज्यादा होती जा रही और उसको अपड़ी वासुन निकालने को साधन नहीं मिल पारा है हार्मोद जोपकी शरीर में काम कर रहा है दूसरा हम देखते हैं कि आजकल हम इंटरनेट का समाना हैं तो सभी तरह की फिल्में भी जो देखते हैं योग संबंदुस संब्सक्राइब कहते हैं अब पॉर्नोग्राफी देख करके आदमी जब भरा हुआ होता तो एक रहता तो खाली कहां करेगा तो हम रोकना चाहते ह द्लाकियां में समस्य को हल कर रहें हैं करना है अंब प्रोन अफ्राद बंद कर ना चाहते हैं लेकिन भी समस्य का हल नहीं करना चाहते हैं। तो क्यों अफराद नहीं होंगें ऐसा नहीं है यह तो अभी आई है प्लवनोग्रफी तो अभी आई है वास्तों में जो इनको सिर्फ यह एड़र्ट लोगो के लिए शाधी शुदा लोगों के लिए बनी हुई है हर किसी पद रीजिञा द으면 क्या साथ पुस्के लिए विग्यार एक उसको पारिबारिव जीवन में पती पतनी एक दूसरे को कैसे संतुष्ट कर सकते हैं, कैसे उनके बीच में एक उनका जो मानसिक टेंसन है, शालिक जो भूख है, उसको सांत करने के लिए, क्या-क्या साधन हो सकते हैं, क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, इसके लिए कामसुत्र ल के लिए हैं और वो केबल स्याधी शुदा लोगों के लिए हैं क्वारों के लिए नहीं है जो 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 जाएगा कहां उससे भरा जाएगा तो तो वास्तों में एक कारण वो भी रहता है कई लोगों ने पॉर्नोग्राफी देखी इसके बाद अपनी प्रोशन महिला को या बच माननों कोई वक्ति काम वास्तों से भरा होगा है और ना उसकी कोई गर्ल फ्रेंट है ना उसकी शादी हुई है तो अब वो क्या करेगा बताई आप तो उसका एक साधन है मतलब जो हमारा सब्वे समाज इसको गलत मानता है जिसे हम अचरतर हींता कहते हैं लेकिन सदियों से हमारा जो समाज है वर्लेविल का हितियास पड़िए समाज सातर पड़िये इतियास पड़िए सभी सब्समाजों में कुछ महिलाएं कुछ परिबार कुछ जातिया कुछ वर्द कुछ संपरदा ऐसे रहे हैं जो गणी का वरत्ती करते थे यानि समाज में जिनको नगरवदू कहा जाता था जैसे हमारी यहां पर सेनिक होते हैं आप सेनिक बार्डर पर रहते चारचर मेन आप छेचे मेन परिवार से दूर रहते हैं वो अपनी योर्वापसना कैसे संथ करेंगे तो उनके लिए सब भी समाज ने व्यवस्ता की थी कि नगरवदू का इस्तिमाल किया जाएं आप सभी देखी कितनी बहतर तरीके से बहतरीन शब्दों में स्वामी जी बता रहे हैं और इसके लिए स्वामी जी शायद रण में जाने वाली रणडी का आ जाता था रण में जो सेनिक जाते थे जो दूर उनके नाज गाने का उनक संबंदों को संतुष्ट करने के लिए बरना वो जाकर कि कहीं घरस्त महीलाओं के साथ दूर विवार ना करें इसलिए यह विवस्ता समाज उने दीची रण में जाने वाली रणी उसको बहुत बड़ा मिनिंग रण में जो जाती थी वह उनका मनोरजन करवा देती महीला है उनको हमने इस सब्सें नवाजा उनको कई नगरवदू कहा गया तो वास्तों में यह सारा जो आप पूरा इध्यास पढ़ते हैं तो चाहे संसिकर साहित पढ़े हैं कोई भी साहित पढ़े तो हर युग में यह रहा है यह समाज में सैफ्टी वाल्ब का काम करती थी यह मही कोई युवा है उसकी शादी नहीं हो पा रही है या कोई एक विदूर है या कोई विकलांग है या पूर्व है या बजर्ग है उसके अंदर वासना तो है अब वासना होने के बाद अगर सासर पर सासर ऐसी वबस्ता करता है कि हर नगर में कुछ महिलाएं जो स्वेच्छा स स्वेचा से करती है। जिसे बार-बालाओं को अपन देखते हैं। स्वेचा से वो कर रही है। आज कल तो किर्केट चलता है तो उचकती चीर कल्सुट। वो नहीं कह रहा है लेकिन उदारन के लिए पेशा बाता है। क्या है कि कुछ मैलाएं या कुछ लड़किया स्वेचा से इस व्यवसाय को करती है। आज अब हम देखते हैं कि सासन पर सासन की तरफ से रहते हैं कि फलानी लाज में सेक्स रेकट चल रहा है। रेकट थोड़ी है। अब राजी मर्जे से अगर दो इस्तरी पुरूश आपस में संबंद बना रहे हैं। एक तरफ तो कानूर ये कहता है कि भाई वो जायचे कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी तरफ आप उसको छापा मारके ग्रफतार भी कर रहा है पर पहिशन भी कर रहा है। तो मुझे बगाईए कि जो बंदों जो भरी हुई है युवा की या जो भी है वो व्यक्ति क्या फिर बच्चियों को फिर बुड्यों को या फिर जबर दस्ति किसी महीदा आको टार्लेट करेगा। काम को शांथ करने के लिए समाज को व्यवस्ता देनी पड़ेगी विकल्प देने पड़े ही जब अधिक से विकल्प होगा तो पर ब्लाटकार होने की तरवत क्या रहेगी जो व्यकति को काम वासना सांज करना मानों एक दस लाग लोगों का एक शहर है तो इसकी समस्या फांसी देना नहीं इसकी समस्या का हल यहां पर कठोर से कठोर दंड देने के बावजूद हम देखते हैं कि निर्भाया के मौत बलातकार के बाद आरोपियों को फांसी हो गई ज कि अधर से ज्यादा रेव रिद्यजी के बात से अभी तक 65,000,000 बलतका रघिस्ट्र्ट यूझ सब्सक्रम करें लेकिन हमें बलातकार का मतलब होता है किसी इस तरी की इच्छा की वृत्त उसके साथ योन-शम्बंद बनाना जाया आप शादी सुदा भी है अजर आप अपने पत्ने से उसकी इच्छा के वृत्त में योन-शम्बंद बनाते हैं तो वो बलातकर की सेरनी में आएगा बहुत सही आपने का तो आप सभी देखते हैं और कही बार आप पेपर में पढ़ते होंगे कि पती के प्रती बलातकर का केस तो आप लोग इस तरी को गाली देते हैं लेकिन इस तरी को महिला को मात्र शक्ति को घ्याली देने से आपकी बुद्धी मंता या आपका धार्मिक्ता नहीं जलकेगा उसकी आप परिशानी समझे उसके साथ वेसा क्यों वो कर रही है जी मलग तो एक चीज तो सासन प्रसासन को ये देखना चाहिए समाज के बुद्धी जी को तेखना चाहिए कि जो राजी मरड़ी से जो संबंद बना रहे हैं उन लोगों के साथ जो अन्या अर्ताचात्र होता मेडिया इससारा करता है और राजी मरगी से जो खुरा आए उसको उनके लिए तयार रहीं तो इसके लिए वास्तों में हमारे सास्त्रों में परंपराओं में और सबी जगे आपने सुना होगा मास्टर मेशन एक हस्त मेशन जिसको कहा जाता है और यह पूरे बल्ड में होता है अब हमारे यहां पे युवा लोगों को यह जो भरे हुए लोगे उनको यह समझाने के जर्मत है कि अगर आपके अंदर वाफ सुना का दिस्पोर्ट हो रहा है बलाकारियों के लिए बता रहा और देखे उसी के लिए इतना इस विशे को हम चर्चा लेकर करके आपके बीचा है कि आज तक इस विशे पर कोई मार्दर्शक ही नहीं रहा और मार्दर्शक हैं तो वह कौर्णोगरापी वाले हैं वह आपको और दिख ब्रहमित करके जीवन के अंतल करने की स्थिति में प नमस्या को और उन बलातकारी दरिन्ने जो होते हैं बहशी होते हैं और वह आशी क्यों बन जाते हैं कामांद में उनके काम की अगनी को नस्ट और स्वाहा करने के लिए उपाय चोटा सा स्वामी जी ने बता है जो हमारी इतनी सारी बहन बेटियों की 65,000,000 आजादी के देखे हमने बनाया कि समाज को शासन को हमारे यहां डो रहते हैं था हमारे यहां पर एक पर विभात था Ghani का बृति放पा मत्री होता था वह सारा उसका असरा देखरे करता था बढ़ बद्ध के बढ़े में बढ़ी ने गळे प्रबचन दिया, उनके घर जाते थे, खाना खाते थे भगवान, और अमबाली का भगवान को उन्होंने अपना शिश्या बनाया था, तो हमारे यहां पे जो गणिकाओं के प्रती जो गलत दृष्टिकों है, वास्तों में वो समाज से भी का है, वो समाज की रक्षक है, जैस विश को वो ग्रण कर रही है, जी-वो समाज से भी गागाна, के व sowो विश्णी कह रहा था लेकिन जो क 요मा एक निकल जा रहा है, वो वो को रोकती है, बहुत भट बादी है सारे सुविदाय सासन परसासन से उनकों मिलना चाहिए और सब दे समाज को उसको गलत द्रश्टी कौंड़्स से नहीं देखना चाहिए कि ये गलत गंदा काम कर रही है या गलत काम कर रही है यह सिर्फ उन लोगों के लिए जो विदूर हैं जो क्वारे हैं या जिनके दूसरे चीज है कि एक और में बताना चाहूंगा कि एक चीज तो मैंने आपको बताई धनिका व्रत्ती को जो सासन को करना चाहिए इस पर ध्यान देना चाहिए सासन प्रसासन को इसको नेस लाइजे मतला उसको राष्टी करना चाहिए इसका बुद्धी जीयों को सब को अपने आपको रोक नीपाते हैं इतना पाप करते हो कुकर्म करते हो तो जा ओ भहिया इसे यह पाप को कर्म नत करो जाकर लो जाकर हमारी बेहन, बेटियों को क्यों नोश्टक्त हो अब उसमें मास्टर बैशन है , क्योंकि वो एक व्यक्तिकत मामला है , जाए वह उसका वो होता है तो एसा बलादकार से तो बटेंगे योग अपराद से बचेंगे मीडिया में आने से बचेंगे और समाज की परिवार की इज्ज़त खरार होने से बचेंगे और बहुत सारी टैंसल से बचेगा इसलिए ये विकल्प के तोर पर है कभी-कभी कोई कर देता है इतना तो बहुत सारे टॉइस आते हैं तो कहते हैं डॉल आती है या फिर और बहुत सारे साधन इंटरेट पर शासत प्रसासन का परत्व पे कि वह ऐसी दुकाने या जैसे वेडिकल हमारे यह पर पर लोग कंडों खरीद आते हैं तो ऐसी सुईदा है कि सेक्स जो टॉइस हैं वह भ पर इसे पहुंच जाएं ताकि समाज में की अप्राद हमारी बेहन बेटें तो सुरक्षित रहेगी ऐसे दरिंदों के लिए हैं जी सबके लिए निया तो आप सब लोग जो हमें सुनते हैं फॉलो करते हैं वह इस चक्त्रमाज करने लग जाएं देखो सेक्स तो सभी करते ह तो अब आप इस चीज को अपने जीवन में सहसता से स्विकार कीजिए और हमारी बेहन बेटियों की रक्षा के लिए इस प्रकार की एजुकेशन को समाज के अंदर देना ही पड़ेगा एक साल की बच्ची एक दिन की बच्ची से लेप कर रहा तो वह कितना पापी चारी दरिंदा होगा वह उसको कह रहा है जी माराजी मोली सवामी जी सबसे बड़ी बात यह है कि हम सेक्स सापाइदा हो गया हमारी आने वाले जनरसल भी सेक्स सापाइदा होगी है हमारे या भी जो रिशी मुनी रहें वह शादी सुछा थे पाँपाٹ साथा पचास-पचास तक क्या राजा माराजाओं को देखते हैं किसी राजा को 500 औरत हैं हजार औरत हैं तो हमारी जो जब देवी देव तना हुआ शारिशता है भगवान संक्र के साथ गोरापार्वती जी एच Ξर्शन जी के साथ तो तो हमारे यहां पर सेक्स को कभी भी गलत नहीं वाना गया है लेकिन एक थोड़े सी विकरती कब आई कि जब हम यहां पर ब्रह्मचर शादूं का एक रिपाद चला तो ब्रह्मचर शादूं ने कभी भी समाज को सेक्स के संबंद में सही जानकारी नहीं दी तो इस तरीके से उन्हों ने समाज में इतना सारा मतलब सेक्स को लेकर के इतने सारा क्राइम बना दिया उसकी वज़े से पर क्राइम पेदा हुआ जो नहीं दिखा वो अपना अपनी पड़ाई पूरा ध्यान फोकस कर सके अपने केरियर पर पूरा ध्यान कर सके इसलिए उनके लिए यह वह वह किसी प्रेम संबद्ध में ना पड़े उसके लिए लेकर आज जमाना बदल गया फूली तरह ने वह बाते थी बहुत पूरा निए करा अधो जमाना यह बदल गया कि एक दर 시 face off बंदा है कि अधैंगेश की फीक कर्यार बनने करेंगा पांच साल चाहिए कर रूजीयर, वंधे। इंजिनर बनने के लिए उसको पांच साल चाहिए, आई येश के लिर भाने के छारी तौत क्यों ये.. अब 25-30 साल हो जाते हैं तो स्वाबावी कि उनके संपर्थ में कोई ने को इनका बॉइफ्रेंड गर्ल्फ्रेंड भी बता है स्वाबावी कि नेचरल है इंटरनेट से हम सब लोग जुड़े हुए हैं तो हमें बच्चों को यह सिख्षा देना है कि वह अपने केरियर पर ध् साथ रहें तो कोई प्रब्लम नी समाज को प्रब्लम नी होना चाहिए इसलिए सासन प्रसासन नी विस चीज को समझा और इस संबंदों को कहा हुए है लिव इन रिलेशन्शिप दो यूवा इस तरी पुरूष बिना शादी के भी सास्त में जीवन जीना चाहते हैं तो सास फिरिन तरीके से अपने समाज को बता है लेकिन ना कुछ वहनों कि बरकार के गोर्देु और मारे कपड़ों को लेकर ना煞ी जा रहा है जिई-जिदू और ने जिर्दर ब कप Graduate कर पारे के बिलोग हैं जो यह कह रहा पहने का अपने शरीर को बिलकुल अलग तरीके से जो उन्होंने कपड़े टाय करके रहे को कपड़े पहनने का जिस परकार के कपड़े नहीं पहनना इन कपड़ों के कारण कामुकता आ जाते हैं और रेप करते हैं कि जो एक साल की बच्ची है दू साल की बच्ची है उसके साथ 5 साल की बच्ची है अब वो कौन सा कपड़ा पेना उसने कोलसा नहीं पेना आपकी बुद्धी के टोटल ग्रस्ट है आपकी जो काम वासरा में पहतने अंदे हो चुके हैं कि आपका सरीर 25 साल का 30 साल का 40 साल का 60 स कर रहा है मतलब जिस बच्ची को हम हाथ में लेने में डरते हैं कि अंगे ना मुड़ जाए उसके साथ बलादकार हो रहा है तो उसके नीचे राई का तग्या रखते हैं ताकि उसका से शेये तो मुझे बताईए कि ये कपड़ों से बलादकार होता है विचार के जी कि मान लो कि ये तो कि ये कोई वांसेता है किसी व्यक्ति अगर कोई नंगी लड़की भी घूमती हो तो भी किसी को बलादकार करने का अधिकार नहीं है कोई और जिंस पेंद रही है अर्दनगर कपड़े पेंद रही है ये उसकी आजाती है लेकिन आपको मान लो आप थोड़ी देर किसी के बगीचे के पास से हम निकले वहां बड़े बड़े आम पके हुए लगे हुए हैं तो क्या हम सब लोग तूट पड़े वह आम को चोरी करने क्या मैं gonna be our while प्रोडी करने कारे किशे कान ऐसा समान रखा हुआ मामन धूर है थोड़ी देर opposite के उसका उस्का जैज तरीकर है कuba कुछ करना पढ़ेजाır मानलों कोई को फुद्फरत महीला है और दिल आ रहा है सब तरीके से उसे दोस्ति आरा है तो प्रेम बढ़ाई दिरे जो भी एक प्रोसेज होता है अगर इंकार कर देती कि दोस्ति करने से प्रें करने से तो ठीक हो सक जीत जीवन जी है अपना जीवन जीए। लेकिन किसी के साथ बलादकार करने का किसी को भी अधिकार नहीं चाहिए को कैसे भी कपड़े पेने। मुझे बताईए जानवर कोई कपड़ा नी पेंता है। लेकिन क्या किसी जानवर ने किसी जानवर के साथ कभी बलादकार किया। और वह तो नंगी घुनते हैं जानवर तो कोई बीजानवर कपड़े पेंटा है क्या लेकिन बीजानवर जानवर से बलातकार नहीं करता तो दूसरे जानमर में तो कभी नहीं करता लेकिन मनुश्य जो है वो अपने योन की कुंटा को किसी पर भी निकाल देता बुजुर्ग पर बच्चे पर यहां तक कि मैंने देखा कई पश्वों पर निकाल देता कि मुझे बताईए आप कि हमारी माताबेने हमारा परदा नहीं करती है या कोई भी महिला परदा नहीं करती है तो क्या उनके साथ बलाका रोना चाहिए एक हम देखते हैं कि महिलाओं को परिवारों में घुंगट लेके रहना पड़ता है या उनको चेहरा ड़के रहना पड़ता है मुस्लिम समाज में देखते हैं कि वो फूरा बूर्गा सिरसे लेके नीचे पहनती है अगर पुर्ष इतना गामुग है कि ओरत का चेहरा देख करके ओरत के पेर देख करके हाथ देख करके उसके हिफ्स देख करके या उसके ब्रेस्ट देख करके वो अपने आप कंट्रोल नहीं कर पाता है तो हम सब्भी होने हम सब्भी लोग हैं क्या हम सब्भी लोग है क्या हम धार्मिक लोग है क्या हम नेतिक लोग है क्या हम वाना हुए क्या किसी औरत को अगर अपना चेरा पुर्षों से डखना पड़े यादे वो सब्भी समाज है वो समाज कभी सब्भी नहीं हो सकता जिस सम हूप क Singapore गलड़ा गणी में एक अगर है वो अपने हपेट में है और बन्यान में है तो करूं दिक्का कि तूम बन्यान में हो तुम्हारा फिगर तुम्हारा सरीर मुझे बहुत अच्छा लग रहा तो मैं तुम्हारे बलाद करूंगी? या पांस लड़किया मिलकर किसी अर्द नगन जो लड़का है उसके बलाद करना चाहिए? या उसी प्रकार एक लड़की है अगर वो अगर वो अगर वो कम कपड़े भी पहनी है तो क्या उसकी सुईदा उसको घर भी लग रही है और फिर ये तो हमारी पांसिखता है देखिए अगर हम ऐसा सोसाइटी बनाए जहां पर सब लड़के लड़कियों को हापेंट और बन् हम देखते हैं कि विदेश में लोग नंगे पड़ेते लिए उनकी तरफ कोई देखते हैं काम करता रहता आदमी अपर वही जब गुवाम आता है हां भाई जो लड़के लड़की अर्दनदर रहते हैं या चड़ी बन्यान में अपन तक्छा बन्यान में वालों नहां रही हमारे किस कर लें तो पुरा समाज उसको मारने पर तूट जाता है वही समस्या ये हैं अने होना नजरिया यह यह थि का ना दो यूवाथ तरी प्रश पार्क में बैठे हैं या तो वह बहुतरबिया हम को बादर को देख रहे हैं वो उनका नजीमा मुलारा उनका निजी जी Ma जी मुझे बताइए कि sekhs करना या प्रेम करना मुहपत करना ये मेने और आपने नहीं बना या ये प्रकरती ने बनाया है वह उसको कहिंद न जगा चाहिए है अब कई लोग हमने मोलेंगे कि यह आगा है नओ एकोल तो खुफान अच्छल वाले, संसक्ति को घुट करने वाले नगती में अघटास करने वारत ऐ संसक्ति को बचंद है महारत की संकति यह मतलब मानवता भारत की संस्कति यह नहीं कहती कि एक प्रेमी युगल बेटा तो उसके हत्या कर दो उसे अकेले में ले जाके गेंग रेप कर दो जी महारा जी बोल यह कि बास्तों वेलेंटाइन डे आता है तो हम देखा कि बहुत सारे लोग गणा करके प्रेवी योड़ों पर हमला कर देते हैंIl reboot Рजा में प्रेशान करते मिल्डाइव जया आधा था वास्तों में यूणां में हैar और को यूऊरोपी देश, सब्सक्राइब करने से शादी करने से ना करने से शक्ति खत्म हो जाना चाहिए यह बगदी मुर्खता है मुझे मुझे बताइए बड़े जो राजा भाराजा रहें जोनों प्यिद्धे उनकी हजारों रखे ले रहती थी उनकी महिल है। सब्सक्राइब रात में मतलब कई महिलाओं के साथ संबंद बनाते तो वास्तों में हमारी शक्ति का हमारे पावर का इस योर संबंद से कुछ संबंद नहीं है आपकी जो शक्ति है और जो आदमी अच्छा खाएगा पिएगा उसका सरीर अच्छा रहेगा तो उसको जो जितने संबंद बनाना को बनातर है अपने पारिवारिक्स जीवन में लेकिन हमारे यहां पर यह बताएगा कि योर संबंद को करना से सक्तिक हो जाएगी मुझे बता मांसिक्ता बना दी गई है बस्तों में हमारे दिमाग के अंदर जो वासना है उसको टाइम टाइम से खाली कर देना चाहिए वो अगर भरी रहेगी तो वो विस्पटक रहेगी जो व्यकति अपने गरस्त जीवन में पारिवारिक जीवन में योन रूप से संतुष्ट नहीं अगर कोई महीला अगर अपने पति से संतुष्ट नहीं या कोई पति अपनी पत्नी से संतुष्ट नहीं यह तो फिर वो क्या करेगा तो बबत दूसरे काम करेगा ना यह क्राइम वहो थ्याय होती है बलाजकार होते हैं या फिर यह कहते हो horij. एक इसकितनी का कर्टव एक वो योण शिक्शावी प्राप्ट करें, जानकार कीव अपने पती को कैसे संतुष्ठ करें, यह उसना कर्तव है मिध्य to एक पत्नी के का कि वह योव इसन संबंदो की जानकार इसको भर्पूर ओन मांसे हुआ से सालिव और कर से रहन कि यो इनरुफ रादुट आपने देखा होगा कि दो बच्चों की मा है, वो प्रेमी के संक भाग गई, पांच बच्चों की मा है फिरी संग भाग गई, क्या होग? क्या होग दो मुझे बताइगे इसके पीछे कारा नहीं कि प्रेम अलग ची यह घमा दिया प्रेम इसलिए चेब अब बात कार है इसलिए प्रेम किशाधियां भी सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब स्विचार धारा में लेकर के जी रहे हैं कि खलाना गोत्रो अत्रों पोत्रों यह क्या क्या चीज़े पता नहीं बहुत सारी खलाना डीनका पीडिया दीडिया सीडिया यह सब अटाओ अंतर जाती विपा करना शिरू कीजिए प्रेम विपा होंगे तो समाज में रिलेशन खर तो फिर पेता हो जाएं क्योंकि रंगा बिल्ला का नाम सुना होगा अपने वो टेंजर ते जिससे सीरियल किलर के नाम सुने जी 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 जो को सजा दी लेकिन फिर समाज में निर्बया कोई देख लो ना जीजके बाद अगर डाहिलाग बलात का हो जाते हैं रिजिस्टर त लेकिन क्या है, कठोर सजा देने के साथ हमें ऐसी समाज की रचना करना है जहां पर प्रेम करने को अफ़राद न माना जाए जहां पर नारी का संवान हो हमारी पत्णी भी हो या किसी की प्रेमी का भी हो तो उसे जबर्दस्थी करने का अधिकार नहीं है जबकि उसकी इजाजत के में उसके साथ सेक्ष करना अफ़राद बहा जाए कि तो थुलापन होगा लेकिन वहिशयानपन करने की एक आपको सम्मान तब देना पड़ेगा जब आप उसके मन की सुन पाएगी आपने लिख दिया कोले आदमे के चार गुना और आड गुना और प्रला में गुना उसमें इस्तरी में वहता है उसे दबा के रखो उसे परबान के रखो उसे डह के रखो उसे चोड़ो दी तो वह ल little की हो जाएगी आपने और आच भुना काम महीलाओं को महावारी आती है माश्रीघ धर्म होता है तो 5-6 दिन तो वो डिश्टर्म होती उसमें प्रकृति नहीं पर बेंड लगा दिया कि उस समय पर प्रेशान रहती है वह सभाई के लिए वहादा जो देख रही है वहिस्चुछ करती है उसमें उनको पीडा थिक श्टो में अपनी बात फॉन अधन, जसके पात हैं करन वह बच्चा होता है तो गर्वा वसता की विश्चे उसके हुआ पर तो बहुत साइकि्व यह जोक्त जानकारी, और इस तरी प्रोस अपने मानसिक जो शादिक संतोष्टी वो भी कर ले इस तरीके की बहुत सारे आसान और बहुत सारी बहुत सारी चीजे कर सकते हैं दोनों बेल करके लेकिन जब अच्छा पेरा हो जाता है तो कम से कम दो अधाय मेने तीन मेने का गयप स्वाभाई को नहीं असलीलता से जोड़ दिया चरित्र से जोड़ गया विज्ञान को असलील बता रहे हैं उजह बताई कि एक आदमी के अगर पचास ओरत है तो क्या वह चरित्र हीना है हमारे यहां पर देखते हैं कि राजारों ओरते हम किसी का नाम निले राजा हुए नबाब हुए या पाइव जी आने वाला है तो आप उसको का का रोपा होगे हैं आपको सिक्षा ही देना पड़े हैं देखिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि इंटरनेट का यूग है आज सारी जो पढ़ाई है वो मोबाईल से होगी माता पिता सुन रहा है तो वो अपने बच्चों को पह सब्सक्राइब करना चाहता है तो अभी उससे ये बोल दीजिए कि ठीक है आपने मेरी कद्र करी नहीं जटके लिए धन्यवाद है मुझे अभी केरियर वनाना तो केरियर वना दो चार साल तो अपने से टाल सकते हैं सामने बाले को अगर वो सच्चा प्रेव करता है तो वो ढ़े तुन तो अगे आको सबसिता पाएव एग्यों सबस्क्राइब करनाा नेसिक्राइब करने उखका मिलो भी लुप इसकी पहचान आपने करनी आपका प्रेमी परी स्गी शिक्ति पहल वापको लड़की दस्वी पक्र रही है या अठवी पक्र प्रेग्नेंट हो गई है या फिर वो प्रेम कर लिया उसने किसी से घर से बाग गई करने वाला कोई बिल जाएगा शादी करने वाला कोई जाएगा लेकिन मेन चीज़ है आपको फोकस के लिया अगर कोई अच्छा लड़का है अच्छे परिवार का है फुर्सूरत है जवान है अगर वह भी किसी लड़की को आफर देता है वह तुम्हें अपना जीवन साती ब सब्सक्था करना चाहते हैं तो सच्चा प्रेम करते हैं तो हमें मैं जीवन बर साथ देने वाले स्टीवन साती को चुर्णा चाहीं और उसका सामाज़े स्की तो तो नहीं कर रहे है जिसमें एक शडीन्तर के तहद हमारी बच्चे उसल नहीद पुष्यों सबस्क्राइब लड़किया प् liquid कि BC थे आपने एकसेप्ट कर ली फिर वो सबस्कारता रहता है न अपना और चेह दिखाता नो अपना दिखाता थ्टा मक्या है उसका धर्म क्या जाती कि संपर्दा क्या है जाथ पात को तो दरब को मानते रही है विस सभी पूरी मान जाते हैं लेकिन अगर वो सच्चा है तो वो फेस्बुक पे अपना फोटो क्यों नहीं बता रहा है अपने माबाप से बात क्यों नहीं कर रहा है आप चेटिंग करते हुए मैंने एक देखा था एक मुस्लिम परिवारी की महिला थी करना टकी वो एक फेस्बुक वाले से प्रेम करने लगी और वो बिहार पोच गई टीवी पर आया का मैंने देखा और वा निकला तो वह चार बच्चों पर बाप निकला और वह घर पे भी नहीं मिला तो एसी महबबत किस काम की अभी हम देखते हैं कि वह रांग नंबर से बात करती ऐसा होता क्यों हम इस पाते हो पागल या मूंक है वासतों में हर एक सुनिए हरे का चुनी हो प्रेमब प्रेम करने वाला हो रियुग उसको एक यूथ करने लुग चीज होता है हो आप सेक्स अलग चीज यह नही समझ पहते हैं कि यहीं समाद्वना पढ़ेगा कि प्रेंब जब से अच्झ म करना है जिस लड़की से सेक्स करना यह शादी उगई उसे पारा प्रेंड ना है तुम पहले प्रेंड अब करते पत्ले तो法 γ dwsy हो गए तीन बच्चेव इस इंचाय HOY Ce को भी आई लब यू बोला हमने कभी अपनी पतनी को फोल लगा करके कहीं बेट करके घंटों बात की उसका मन करता है कि मेरी कोई तारीफ करें मेरी घुफसूरती की तारीफ करें मेरे अंगों की तारीफ करें मुझसे असलील मस्ती मजाग करें यह एक पति पतनी को असलील मस् अगर आप अपनी पत्नी से अपनी प्रेमिकास से अस्ति मज़ाग नहीं करेंगा उसका मन करता है वह टीवी पर जब हीरोईनों को देखती है नास्ति कूथा ही एक लड़की एक और शाय सुदा पर एक हीरो कितनी मस्ति मज़ाग करता अपनी लड़की को पटाने को आप से बहुत सारा लोग केते हैं कि इंटरनेट की वजय से मोबाइल की वजय से लड़के लड़की बिगड़ रहा है जिस जमाने में इंटरनेट नहीं था मोबाइल फोन नहीं था तो मुझे बताईए कि हमारे यहां पर भगवान संकर जी और गोरा पारवती में प्रेम हुआ थ तो उसी प्रकार हमारे हांपर राधा और जो प्रेम है उसको भी प्रेम माला जाओं बहारे यहां पर अर्चुन और सितरांगदा का प्रेम है हमारे ही जुद से ठामाधभा म्र प्रेम हों राजश ब्स नहीं यह वै 수нь पहें पर हिश् चौन फितामा मां के माने पापा आता जी एक घंगा और उनका पुरросरी कैते हैं कि कामवासना कोई नहीं हमारे यहां पτε काम को देवता की शंग्यादी नहीं है काम-देव को सब beneath कि जब इनसान की अंदर काम-देवर्जात होता है तो संसार प्रायश सब्सक्राइबrot चंछला हो घो वाफ्षना को नहीं कर सकता है लेकिन अगर काम बास्वन कर दिया तो कोई भी व्यक्ति काम वासना को समाप्त नहीं कर सकता है तो इन लोगों ने अपने काम वासना जो इनके अंदर थी अपनी ध्यान साधना से और अपने सामाजिक कारियों से उतको इतना डाइवर्ट कर दिया उसके लिए टाइम ही नहीं रखा हर माता बेहन को उन्होंने बेटी मां और उसके दृष्टी कौन से देखा और ऐसे भी ब कुछ लोग कहते हैं कि ग्रस्त जीवन में रेकर के भी पत्नी से आपको नहीं मिलना है ऐसे सादू सथा है ऐसे प्रचार करते हैं कि पत्नी को बहन बना लो समाज ने और प्रकरती ने यह जो विवासंदंद बनाया यह किसली बनाया है अगर आपको ब्रह्मचारी कई पालन करना था तो फिर शादी करने के जरवत थी अब एक पुरुष के अंदर वासुना जाग रहत है उसकी पत्नी किसी बाबा बाबी के चक्कर में या किसी पंत सब्सक्ति ये इसा नहीं है, हडाई या ये सकती आएगी ही, ब्रह्मचार आंस, पर्मात्मा मिलेगा सबसे बड़े जो ग्यानी हुए है किसको मानेंगे सबसे बड़े ज्यानी किसको मानेंगे बहुतिक सास्त्र में देखते हैं अपन तो आइंस्टीन हुआ अब पत्निया सब्सक्राइब में पत्निया उतना ग़या सब्कंदृ नवकर उनके नर्सों को प्रेयम हुआ। आपके कितनी इन और की व scientists भेजान को सम्मंद की जृम है। आपका इश्वर से परमात्मा से संबंद होना अलग चीज है और आपका ये योन संबंद है का लग चीज है एक पालो बहुत बड़ा प्रपेशन है बहुत बड़ा ग्यानी है तो क्या ग्यानी आदमी को प्रेम नहीं करना चाहिए क्या ग्यानी आदमी को सेक्स नहीं करना चा यह शादी नहीं करना चाहिए। अब बहुत सारे लोगों कि हमने जिसे ब्रम्चर साधना कितावे पढ़ते हैं तो बताते हैं कि साल भर में या जीवन में एक बारी सेक्स करना चाहिए। केवल शादी जब शादी हुई तो बच्चा पेदा हो तो सेक्स नहीं करना चाहिए। इसी परकार कुछ लोगों बताते ही। गर्मावस्ता में सेक्स नहीं करना चाहिए। एक बार बच्चा प्रेग्नेंट हो गई तो महिलाओ को दो साल तर उसकी माबाब की घष छोड़ द और अजय जा데ता है। तो बच्चे के जीवन बच्चक पत्नि fryक को घमेशा साथ हैं किसी यान इस को किकर में बस दो मेने चार वह सकती में उससे चार में जा Salesforce साथ में उसको ज्यादा दूर नहीं रहना चाहिए और अपको मोबाइल का यूग है वो एक दुसरे के साथ तो मैंने आपको यह जो मोबाइल वाली जो खथा हैं मेरे बताई यह लड़के लड़कियों को साउधान रहना चाहिए पूर्शो को पती है यह पतनिया है तो उनको अगर पतनी प्रेमी का बनके रहेगी तो उसको प्रेमी की जरवत लड़के को प्रेमी का की जरवत रहेगी किसी पुरुष को फिर प्रेमी काओं को अगर अफेर्स करने जरवत नहीं रहेगी और एक पती अगर प्रेमी बनके रहेगा पती बनके नहीं रहेगा प्रेमी बन भाग जाती, तो उसी प्रकार वो ही बाते आप भी तो कर सकते हैं। जी, बहुत सही, महाराज जी ने कितना स्वामी जी ने कितने तरीके से समझाया। और आप सभी को यही बार-बार हाद जोड़के विनम निवेदनें। आपसी रिलेशन्शिप में हस्बें और वाइफ को बहुत प्यार से रहना चाहिए, तो अच्छे समाज का निर्मान होगा, क्योंकि उनका जो बच्चा है, उनकी जो संतानुत्पन हुई है, उसको पूरा पूरा जो आगे का जीवन है, उपने माबाप की जीवन को देखके सी किताब पोतेव पानडे में जमानी है, वो आपकी परसनल लाइप से निकल के समाज में जाते हैं, आप सभी का बहुत आबार, स्वामी जी का बहुत आबार, कि हमारे भी समाब आए, आपने सत्यका विस्पोर्ट कारिकम में इतने गंबेर विशह पर अपने मत रखे, अपन पॉर्ण क्राइम जो चल रहे हैं सब बंद होगे और एक अच्छा समाज का निर्माण होगा कहीं न कई भारत सरकार भारत सरकार की एजेंसिया वूमन कमिशान और भी अनिनी जो संस्ता एंजियो अगेरा काम कर रहे हैं वो इन चीजों पर ध्यान दे इस लेक्चर को सुने औ पर हुवर्णार हमारा पोई कोपिराइड नहीं किसी प्रकार करTwo कौपिराइड नहीं इसे समाज के उपियोंग के लिए तो कहीं भी आप इसका प्योव कर सकते ऐबना फेसबुक पे योट्ईब पर Okel कई ले सकते इस पोई दाराओं में उसके पतीक केस दर जोगा इसका थोड़ा ध्यान देगी सौमी जी ने मुझे याँ उलाकर के इतरा सम्मान दिया और मेरे कड़वे प्रवचन सुने देखिए सजनों मेरे प्रवचन का मकसद किसी की भावना को ठेस पोचाना नहीं है ना समाज में कामुकता का प्रचायर करना है मेरा मकसद ये है कि प्रकरती ने मरेश्यों को कामुक बना के बेचा है एक जायज तरीके से उसको अपनी वासनाओं को सांत करे और समाज अपरादों से मुक्त हो किशोर बालग बालिकाओं, यूवा बालग बालिकाओं को हम जो बुद्धिजी भी लोग है उनको सही तरीके से गाइड करें कि उनका जीवन सुक्सांति समर्दिपोन हो किसी भी प्रकार के जो योन अपराद होता है उस अपराद की प्रती हम सब जवाबदार है अगर हमने यूवा इस तरी पुर्षों को या किशोरी बालग बालिकाओं को सई डंसे गाइड ने किया तो निश्चिती उस अपराद के हम भी दोशी है इसलिए मैं सासन प्रसासन से भी आगरे करूंगा और समाज के गुद्धी जी वशागरे करूंगा कि वो योन संबंदों को को लेकर के किसी प्रकार का सरम संकोच न रखे अपने माबाब बच्चों को समझा दे कि भी आपको भविश्य बनाना है तो इन संबंदों से अभी आपको थोटा सा दूरी बनाया रखना है और अगर कोई लड़का लड़की अगर संपर्क में आता है तो माबाब को आप बताईए और माबाब को इतना बड़ा दिल होना चाहिए कि बेटा हम तुमारे शादी कर देंगे इसी लड़के से कर देंगे लेकिन तुम अभी अपना केरियर माबाब हो तुम बहुत बहुत धन्याओ